Hello students, welcome back, and today you will read about conjunctions. What is conjunction? How many types of conjunction? So conjunction is a word which work about joint. किसके बारे में काम करता है? वह जॉइंट करने के बारे में काम करता है। देखिए, जिस प्रकार से एक ट्रेन होती है, इमेज आपके सामने है, एक ट्रेन होती है, ट्रेन के प्रत्येक जो कंपार्टमेंट होते हैं, बोगीज होती हैं, उनको क्या किया जाता है, किसी न किसी जॉइंटर के द्वारा जॉइन किया जाता है। तो जो conjunction होते हैं उनका कार्य भी यही है कि ये क्या करते हैं, conjunction दो या दो से अधिक सेंटेंसेस को आपस में जोड़ने का कार्य करते हैं। तो इसकी डेफिनेशन क्या रहेगी conjunction की? जैसे a conjunction is the partsofspeech. Conjunction क्या है? एक partsofspeech है। And conjunctions join words of group of words. और conjunction क्या करता है? जॉइन वर्ड्स, शब्दों को जॉइन करता है, जोड़ता है, और ग्रुप ऑफ वर्ड्स, और शब्दों के ग्रुप को जोड़ता है, शब्दों को भी जोड़ता है और शब्दों के ग्रुप को यानी कि आपस में सेंटेंसेस को भी जोड़ता है। दूसरी लैंग्वेज में हम conjunction को इस तरीके से भी डिफाइन कर सकते हैं कि a conjunction is the glue that hold words. Conjunction क्या है? ग्लू है जो क्या करता है, पकड़ लेता है, जकड़ लेता है आपस में शब्दों को, फ्रेजेस को, क्लॉजेस को, चाहे वो डिपेंडेंट हो अथवा इंडिपेंडेंट हो, टुगेदर दोनों को इकट्ठे वो जोड़ लेता है। तो इसका मेन मोटिव समझ में आ गया, conjunction का काम क्या होता है, आपस में सेंटेंसेस को जोड़ने का ये काम करता है। अब conjunction होते कितने प्रकार के हैं? देखिए, मेन रूप से तो conjunction जो आप लोग पढ़ते आते हैं दो प्रकार के ही आपने हमेशा पढ़े हैं, कोऑर्डिनेट और subordinate. Coordinate conjunctions and subordinate conjunctions. लेकिन इन दोनों प्रकार को तीन प्रकार में बांटा जाता है, यानी कोऑर्डिनेट और सबऑर्डिनेट में कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनके लिए एक नया conjunction बना है, उसका नाम है कोरिलेटिव conjunction. तो हमने आपको दोनों ही प्रकार से बताने की कोशिश की है। यहाँ पर कोऑर्डिनेट और सबऑर्डिनेट जो आपने हमेशा से पढ़ रखे हैं उन वर्ड्स को पूरा पूरा बताया है। उसके बाद उसमें से हमने ऐसे कौन से वर्ड्स निकाले हैं जो कोरिलेटिव को बताते हैं। तो चलते हैं हम लोग देखने के लिए कि इसके टाइप्स क्या हैं।
देखिए टाइप्स ऑफ conjunction, जैसा कि अभी हमने बताया था, तो there are 3 types of conjunctions. कितने प्रकार के conjunction हैं? 3 प्रकार के conjunction हैं। conjunction मतलब एक प्रकार का जंक्शन, जहाँ पर कोई भी चीज़ आती है, रुकती है, चल देती है, तो उसका जंक्शन मतलब वहाँ पर किसी भी चीज़ को जोड़ते हैं। तो ये कितने प्रकार के होते हैं? Number 1 coordinating conjunction, number 2 subordinating conjunction और नंबर 3 कोरिलेटिव conjunction. हमने पहले ही बता दिया है, मेन रूप से आपके दो प्रकार के ही conjunction थे, कोऑर्डिनेटिंग और सबॉर्डिनेटिंग। लेकिन कोऑर्डिनेटिंग और सबॉर्डिनेटिंग में कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो जोड़े से यानी कि पेयर से यूज होते हैं। तो जो शब्द पेयर से यूज होते हैं उनके लिए एक नया conjunction होता है, कोरिलेटिव conjunction. इसलिए हम कितने प्रकार के बोलते हैं इनको? 3 टाइप्स के conjunction बोलते हैं। अब कोऑर्डिनेटिंग conjunction क्या है? What is coordinating conjunction? देखिए coordinating conjunctions join together words, phrases and independent clauses. ये क्या करते हैं? कोऑर्डिनेटिंग conjunction कुछ शब्दों को जोड़ते हैं, फ्रेजेस को जोड़ते हैं और इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को जोड़ते हैं। और ये कोऑर्डिनेटिंग जो conjunction होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं? There are 4 types of conjunction. कितने प्रकार के होते हैं? 4 टाइप्स ऑफ conjunction होते हैं। नंबर 1 होता है कम्युलेटिव conjunction. कम्युलेटिव conjunction होते हैं समानता बताने वाले। इसके अंतर्गत जो वर्ड्स होते हैं वे हैं जैसे and, as well as, both and, and not only but also. देखिए यहाँ पर हमने क्या किया है, थोड़ा सा अंडरलाइन वर्ड को किया है। ये जो बोथ एंड है ये भी मान लीजिए आप अंडरलाइन ही है, क्योंकि ये भी क्या होता है, डबल, अ, पेयर में ही यूज किया जाता है। तो एंड और एज वेल एज ये हो गया हमारा कोऑर्डिनेटिंग का, और both and not only but also होता कोऑर्डिनेटिंग का ही है, लेकिन इसको हमने डिवाइड किसमें कर दिया है, कोरिलेटिव conjunction में बाद में हमने इसको ला दिया है। फिलहाल आप यहीं सीख रहे हैं। ये क्या है, एंड माने और, एज वेल एज और, बोथ एंड दोनों और, और नॉट ओनली बट आल्सो, न कि बल्कि। फिर है आपका अल्टरनेटिव conjunction. अल्टरनेटिव मतलब होता है दोनों में से कोई एक, जैसे आइदर और, और नाइदर नॉर। तो ये क्या है, ये भी पेयर से ही यूज होते हैं, आइदर और और नाइदर नॉर। ये वैसे कोऑर्डिनेटिंग के वर्ड हैं, लेकिन हमने इसको किस में डाला है, कोरिलेटिव में डाला है।
अदरवाइज, अदरवाइज मीन्स होता है अन्यथा। एडवर्सेटिव मीन्स होता है विरोध बताने वाले। ये सभी कोऑर्डिनेटिंग के ही वर्ड हैं, इनको बाद में हमने डिवाइड किया हुआ है। तो एडवर्सेटिव माने क्या होता है? बट। इसके अंतर्गत जो वर्ड्स आते हैं आते हैं बट माने लेकिन, यट फिर भी, स्टिल तो भी, हाउएवर तो भी। और इलेटिव conjunction होते हैं सो, ये क्या बताते हैं? रीजन को बताते हैं। तो इस तरीके से ये हमारे कौन से हो गए? कोऑर्डिनेटिंग conjunction चार प्रकार के हो गए। इसको हम सिंगल टाइम भी कह सकते, अगर हम ये प्रकार नहीं बताते तो हम इनको सिंगल टाइम में भी बता सकते हैं। अब हम आगे देखेंगे, अगर हम इन शब्दों को हटा देते हैं तो हमारे कोऑर्डिनेटिंग conjunction कितने होते हैं और उनको हम कैसे आसानी से याद रख सकते हैं। देखिए कोऑर्डिनेटिंग conjunctions, हमने क्या किया, कोरिलेटिव conjunction को हटा दिया, केवल कोऑर्डिनेटिंग conjunction जब तीन प्रकार के होते हैं तब हमने इनको रखा। तो इनको याद रखने का एक बहुत ही आसान तरीका है फैन बॉयज। एक वर्ड याद कर लीजिए आप, fan boys, F A N B O Y S. आपको जितने भी कोऑर्डिनेटिंग conjunctions रह जा रहे हैं, यानी कि रिलेटिव से पीछे जो रह जाएंगे वो आपको याद रहेंगे, जिसके अंतर्गत कैसे हैं, एफ, एफ से मतलब होता है फॉर, ए, ए से मतलब होता है एंड, एन, एंड से मतलब होता है एन मतलब नॉर, बी, बी से मतलब होता है बट, ओ, ओ से मीन्स होता है और, यट से मीन्स होता है वाई से मीन्स होता है यट, और एस से मीन्स होता है सो। ठीक, पहले हमने बता दिए कोऑर्डिनेट के कंप्लीट वर्ड्स बता दिए थे, जिसमें हमने आपको डिवाइड करना भी बता दिया था कैसे आप कोरिलेटिव को अलग करोगे, और इस वाली टेबल में हमने सिर्फ और सिर्फ कोऑर्डिनेटिंग conjunctions बताए हैं, डिवाइड टू कोरिलेटिव conjunction. यहाँ पर हमने उनको बिल्कुल हटा ही दिया है, जिससे आप बिल्कुल कंफ्यूज ना हो। अब फॉर का मतलब होता है क्योंकि, एंड का मीन्स होता है और, नॉर का मतलब होता है एंड not मतलब और नहीं, बट का मीन्स होता है लेकिन यानी कि हाउएवर, और मीन्स होता है अथवा या आइदर, जैसे आइदर और यूज करते हैं या तो अथवा, तो अथवा यानी दो में से कोई एक। येट का मीन्स होता है फिर भी, बट का मीन्स भी लेकिन होता है, इसके सेंस में यूज किया जाता है। सो मीन्स होता है इसलिए, और देयरफॉर मीन्स भी होता है इसलिए। तो ये दोनों आपस में अल्टरनेट भी यूज हो जाते हैं। जैसे अगर हम फॉर का एग्जाम्पल लेते हैं तो कैसे समझेंगे उसे, जैसे I have to find a new job, मैंने एक न्यू जॉब पा लिया। फॉर आई एम अनएम्प्लॉयड, क्योंकि मैं कौन हूँ? अनएम्प्लॉयड हूँ। मैंने एक न्यू जॉब पाया है क्योंकि मैं अनएम्प्लॉयड हूँ। मैंने अनएम्प्लॉयड हूँ मैं, इसलिए मैंने एक नया जॉब पा लिया है। तो फॉर का मीन्स क्या होता है? क्योंकि। इसको हम कोऑर्डिनेटिंग के रूप में अगर क्योंकि का अर्थ होता है तो फॉर का यूज करते हैं। अगर सबॉर्डिनेट में होगा तो हम वहाँ पर बिकॉज का यूज करेंगे। कोऑर्डिनेट में हम बिकॉज वर्ड का यूज नहीं करते हैं। ये क्या है, आपस में दोनों सिनोनिम हैं। ये हम कोऑर्डिनेट में यूज करेंगे तो बिकॉज हम कहाँ यूज करेंगे? सबॉर्डिनेट में यूज करेंगे। नेक्स्ट है एंड के लिए आई हैव वन डॉग, मैं एक कुत्ता रखता हूँ, एंड थ्री लव बर्ड्स, और तीन प्यारी सी चिड़िया रखता हूँ। तो और दो में रिलेशन बता रहा है ये। नॉर, तो nor neither Mark nor Mary were at the school yesterday, न तो मार्क और न ही मैरी कहाँ पर हैं, कल स्कूल गए, कल स्कूल में थे, यानी न तो मार्क और न ही मैरी स्कूल में कल थे। नॉर माने होता है और न तो, इसका जोड़ा पूरा होता है नाइदर नॉर, दोनों हम एक साथ भी यूज कर सकते हैं। बट, बट का अर्थ होता है लेकिन। तो I go to work on Sundays, मैं कब जाता हूँ? संडे को काम पर जाता हूँ। But I don't go to work on Saturday, लेकिन मैं सैटरडे को कार्य पर नहीं जाता हूँ। तो बट क्या बता रहा है? डिफरेंस बता रहा है, नहीं विरोध बता रहा है आपस में। और मीन्स होता है अथवा, आइदर और के संग भी यूज कर सकते हैं इसको, अकेले भी हम अदरवाइज के सेंस में यूज कर सकते हैं। Does clerk have any brothers और सिस्टर्स, क्या क्लर्क अथवा does clerk have any brothers और सिस्टर्स, क्या क्लर्क कोई भी भाई अथवा बहन रखता है, यानी कि क्या क्लर्क के कोई भाई अथवा बहन है। यट, यट मीन्स होता है फिर भी, यहाँ पर जो और लगा है यहाँ पर हम अदरवाइज का भी यूज कर सकते थे, यहाँ पर हम और अथवा ऑब्लिक अदरवाइज भी कर सकते हैं। फिर है I really wanted my son to study at university, यानी I really wanted my son, मैं अपने बेटे को वास्तव में चाहता हूँ टू स्टडी एट यूनिवर्सिटी, कि वह एक यूनिवर्सिटी में पढ़े। Yet he left the school, फिर भी उसने स्कूल को छोड़ दिया।
सो के लिए क्या है? My daughter is very smart so everybody likes her. मेरी डॉटर बहुत स्मार्ट है इसलिए उसे सभी लोग पसंद करते हैं। क्लियर हो गया होगा कोऑर्डिनेट conjunctions आपका। केवल कोऑर्डिनेट में क्या करना है, जोड़े वाले जो शब्द हो जाते हैं, पेयर वाले जो शब्द हैं, अगर आपसे अलग-अलग पूछा जाता है तो आप उसे हटा दीजिए, नहीं तो वो कोऑर्डिनेट के अंतर्गत तो रहते ही हैं। नेक्स्ट है आपका सबऑर्डिनेट conjunctions. सबऑर्डिनेट conjunctions में क्या है? A subordinate conjunction is a connecting word. Subordinate conjunction क्या है? इज अ कनेक्टिंग वर्ड, जोड़ने वाले शब्दों को कहते हैं, और फ्रेज या फिर फ्रेजों को जोड़ने वाले, that introduces a dependent clause joining it to a main clause. और क्या करता है? That introduces a dependent clause, और ये एक डिपेंडेंट क्लॉज जो स्वतंत्र क्लॉज होते हैं उनको इंट्रोड्यूस करता है। Joining it to a main clause, और मेन क्लॉज से ये जोड़ता है इसे। Subordinating conjunction go with dependent clauses. Subordinating conjunction किसमें यूज होता है? डिपेंडेंट क्लॉजेज में यूज होता है, यानी स्वतंत्र क्लॉजेज को ये जोड़ते हैं। That are used to redefine और modify the main point of the sentence, और ये इस तरीके से main point of the sentence को बताते हैं। अब इसके अंतर्गत कौन-कौन से वर्ड्स होते हैं सबऑर्डिनेट conjunctions का? तीनों का अर्थ एक ही है, कोऑर्डिनेट, सबऑर्डिनेट और कोरिलेटिव, यानी ये आपस में जोड़ने का कार्य करते हैं। अब सबऑर्डिनेट के अंतर्गत हम डिफाइन करते हैं इनको अलग-अलग तरीके से। जैसे टाइम, अगर सेंटेंस में टाइम के बारे में बताया गया है तो हमें ये इतने क्लॉजेस लिखे हुए इनको यूज करना है। जैसे when, after, as soon as, before, till, after, no sooner than और वेयर एवर। ऐसे ही प्लेस के बारे में आता है तो वेयर और वेयर एवर अर्थ पता होंगे। वेयर जहाँ और वेयर एवर माने जहाँ कहीं भी। रीज़न के लिए आता है तो बिकॉज, एज और सिंस का यूज करते हैं। बिकॉज माने क्योंकि, एज मीन जैसे, सिंस माने क्योंकि। कंडीशन आती है यदि शर्त आती है तो इफ, अनलेस या इन केस का यूज इसमें करते हैं। मैनर यानी तरीका बताया जाए तो as, as if, as far as या सो फार एज का यूज इसमें करते हैं।
पर्पज आ जाए, पर्पज मीन्स होता है उद्देश्य। अगर पर्पज के बारे में बताया जाए तो so that, in order that. दूसरी सो that माने होता है ताकि, इन ऑर्डर दैट मीन्स भी होता है ताकि, लेकिन इनके साथ सो that और इन ऑर्डर दैट के साथ मे और माइट का यूज किया जाता है। और लीस्ट, लीस्ट मीन्स होता है कहीं ऐसा ना हो, इसके साथ हमेशा शुड का यूज किया जाएगा। कंपैरिजन बताया जाए यदि, यानी कि तुलना बताई जाए तो एज एज का यूज करते हैं, सो एज का यूज करते हैं और देन का यूज करते हैं। यूजेस मालूम है इनके डिग्रीज में यूज होते हैं, एज एज और सो एज। ये भी क्या है, पेयर हैं, एज एज और सो एज, इसीलिए इनको अंडरलाइन किया है। वैसे ये सबॉर्डिनेट क्लॉज के ही अंतर्गत रहते हैं, अगर अलग करना है इनको तो हम इसको कोरिलेटिव में मान सकते हैं। कंट्रास्ट, छोटे बच्चों के लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है ये चीज़ बताना, डिफर-, डिफाइन करना, डिफरेंशियल क्या होता है में डिफरेंट डिफरेंट बताना होता है कि कोऑर्डिनेट या सबॉर्डिनेट या कोरिलेटिव क्या होते हैं। तो आप बता सकते हो ये सभी वर्ड जो कोरिलेटिव के वर्ड हैं वो कोऑर्डिनेट और सबॉर्डिनेट के ही हैं, लेकिन जो पेयर से यूज होते हैं वो कोरिलेटिव के अंतर्गत आ जाते हैं और वैसे ये इन्हीं का एक जोड़ा है। कंट्रास्ट माने क्या होता है, विरोध बताना होता है। इसके अंतर्गत जो वर्ड्स आते हैं ऑल्दो, यद्यपि, दो, इवन इफ, हाउएवर का यूज इसमें करते हैं। रिजल्ट, अगर रिजल्ट बताया जाता है, परिणाम बताया जाता है तो सो that. अब सो that के बीच में हमने क्या लगाई है, डैश लगाया हुआ है। इसका मतलब क्या है, ये भी एक पेयर है। तो आपको मालूम है, आपने रिमूव टू सेंटेंस किए हुए हैं, उसमें आपको मालूम पहले सेंटेंस में जैसे सो लगाते हैं तो दूसरे को दैट से जोड़ते हैं। आगे बताएंगे इसके हम एक्सरसाइज एग्जाम्पल्स। कंडीशन, शर्त बताई जाए यदि ये रिपीट हो गई है कंडीशन, तो इफ, अनलेस, इन केस, पीछे भी बता दिए थे हमने ये आपको। मैनर, मैनर भी रिपीट है। रिलेटिव Pronoun, देखिए रिलेटिव Pronoun जो हैं उसके अंतर्गत जो वर्ड्स होते हैं हु, हुज, होम, विच और दैट का यूज किया जाता है। ये आप अपनी नोटबुक पर नोट कर लेंगे बाद में, जैसे बताया है वैसे ही अलग-अलग नोट कर लेंगे। जो रिपीट हो गए हैं ये पॉइंट्स उनको आप छोड़ देना। रिलेटिव adverb के अंतर्गत हाउ, वाई, व्हेन, वेयर कह सकते हैं, यानी कि डब्ल्यू एच वाले वर्ड्स। तो इसमें क्या क्या आ गया, डब्ल्यू एच वाले वर्ड्स आ गए सारे सबॉर्डिनेट conjunctions में, शॉर्ट में समझ लीजिए। मैनर में as, as if, so far as, ये सारे वर्ड आ गए आपके। और पर्पज में आपके जैसे so that, in order that, may, might use करते हैं इन ऑर्डर that और सो that के साथ में, और लीस्ट के साथ में शुड का यूज करते हैं। कंपैरिजन में as as, so as, although, though, even if, यानी डायरेक्ट भी आप इन्हें याद कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि ये पॉइंट ही आपके दिमाग में रहें, आप डायरेक्ट भी इन वर्ड्स को लिख दीजिए और याद कर सकते हो। इसके एग्जाम्पल्स को समझने के लिए चलते हैं हम लोग एग्जाम्पल पर। देखिए जैसे ये I know the man who stole your watch. I know the man, मैं उस आदमी को जानता हूँ, हु स्टोल योर वॉच, जिसने तुम्हारी घड़ी चुराई। तो जिसने, जिसने के लिए क्या है, व्यक्ति को इंडिकेट किया जा रहा है, इसलिए यहाँ पर क्या लगाएंगे, हु का यूज करेंगे। हु क्या है, रिलेटिव Pronoun है। नेक्स्ट है दिस इज द विलेज, यह गांव है, वेयर आई वाज बॉर्न, जहां मैं पैदा हुआ था। क्या बता रहा है, प्लेस बता रहा है, इसलिए क्या यूज किया, वेयर यूज किया है। नेक्स्ट है this is the same horse, यह वही घोड़ा है, एज आई परचेज यस्टरडे, जिसको मैंने कल परचेज किया था। तो ये सेम या सच के साथ एज का प्रयोग किया भी जाता है, ये करेक्शन रूल में भी आता है। वॉक केयरफुली मीन्स सावधानी से चलो, lest you should fall down. Lest means क्या बताया था, कहीं ऐसा ना हो कि तुम गिर जाओ, तो लीस्ट की संख्या प्रयोग बताया था हमने, शुड का यूज किया जाता है। इस तरीके से ये हो गए आपके सबऑर्डिनेट के यूजेस। अब चलते हैं हम कोरिलेटिव की तरफ। देखिए कोरिलेटिव conjunction देख लीजिए आप, कोई अलग से नहीं है, वही सब यूजेस हैं। इनमें क्या है, कुछ और भी वर्ड्स हमने लिख दिए हैं जो जोड़े से ही यूज किए जाते हैं। देखिए both and, either or, neither nor, whether or, not only but also, such that, scarcely when, no sooner than, बहुत सारे वर्ड्स होते हैं जो हमेशा जोड़े से यूज किए जाते हैं। तो ध्यान दीजिए जितने भी पेयर के वर्ड्स हैं वो किसके अंतर्गत आते हैं, कोरिलेटिव के अंतर्गत आते हैं। और बाद बाकी जो आपने पीछे देखे वो पर्टिकुलर उसके भी हैं, और कुछ वर्ड्स अगर हम हटा दें तो वो इसमें ऐड हो सकते हैं। तो आप अर्थ जान ही चुके हैं। बोथ एंड कैसे बनाओगे इस सेंटेंस को, एग्जाम्पल है जैसे the company deals in both hardware and software, यानी यह जो कंपनी है दोनों ही चीज़ें डील करती है, दोनों ही चीज़ें, बोथ माने क्या बताया, दोनों ही चीज़ें, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। तो ये क्या है, जोड़ा है, दो चीज़ों को बता रहा है, तो इसलिए ये कोरिलेटिव है, आपस में क्या बता रहा है, संबंध बता रहा है। I will eat either carrots or peas for dinner. मैं डिनर में मैं क्या खाऊंगा, चाहे कैरेट चाहे पीस मटर खाऊंगा, एक चीज़ खाऊंगा, या तो मैं कैरेट खाऊंगा या फिर मैं मटर खाऊंगा। नेक्स्ट है Natalie likes neither milk nor cream cake. नाम है ये, तो नेटली जो है वो ना तो दूध पसंद करता है और ना ही क्रीम केक पसंद करता है। न तो न तो के सेंस में आएगा। Do you care whether we have noodles or rice for dinner, क्या तुम परवाह करते हो वेदर वी हैव नूडल्स, चाहे मैं नूडल्स रखूं अथवा डिनर के लिए राइस रखूं। नेक्स्ट है he not only studies hard but also works hard. वह न तो स्टडी करता है हार्ड और न ही वर्क हार्ड करता है। It's such a tiny kitchen, यह बहुत ही छोटी किचन है, that I don't have to do much to keep it clean, तो मैं इसे अच्छे से साफ नहीं कर सकता हूँ। Scarcely had the entered the room when the phone rang. मुश्किल से ही मैंने कमरे में प्रवेश किया तभी घंटी बज गई। No sooner did he enter the room than he saw a snake. No sooner did he enter the room, उसने कमरे में प्रवेश किया ही नहीं था तभी एक स्नेक को उसने देखा। तो इस तरीके से जितने भी पेयर वाले वर्ड हैं ये कोरिलेटिव के अंतर्गत आते हैं, तो आप कंफ्यूज ना हो। जिन्होंने अभी तक कोऑर्डिनेटिंग और सबॉर्डिनेटिंग ही पढ़ा है तो उनके लिए कोऑर्डिनेट और सबॉर्डिनेट हमने साझे में बताया है, साथ में बताया है, वो अपना उसी पर फोकस करें। और जिनके सिलेबस में तीनों हैं, कोऑर्डिनेट और सबॉर्डिनेट और कोरिलेटिव, वो अलग-अलग इसको पढ़ें। तो तीनों के लिए डिटेल में बता दिया है। इसके बाद चलते हैं आपकी तरफ, नाउ योर टर्न। कुछ सेंटेंस आपके लिए लिखे हुए हैं, आप बताते चलेंगे इसके बीच में आपको क्या फिल करना है। हमने कोई भी आपको बाउंडेशन नहीं दी है कि इसमें आपको क्या भरना है, केवल अर्थ निकालिए और फिलअप कीजिए। I am going to Delhi, I will stay there for a week. I am going to Delhi, मैं दिल्ली जा रहा हूँ, मैं एक हफ्ते के लिए वहीं ठहरूंगा। तो स्पेलिंग शायद गलत है ये वीक, तो हफ्ता की है यहाँ पर, तो मैं वहीं ठहरूंगा, डब्ल्यू डबल ई के, तो क्या आंसर आएगा? एंड। आपने भी एंड भरा है ना, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है make haste you will be late, जल्दी करो तुम लेट हो जाओगे।
क्या है? दोनों विरोधी बातें बताई जा रही हैं। जल्दी करो अन्यथा तुम लेट हो जाओगे। क्या आएगा? मेक हेस्ट, अदरवाइज या और यू विल बी लेट। देखिए दोनों ही आंसर हैं, अदरवाइज और और। आप भी अपना आंसर चेक कर लीजिए। नेक्स्ट है प्रोफेसर गुप्ता, क्योंकि conjunctions जो आते हैं वो मोस्टली पेपर में जब आते हैं तो आपके लिए बताया नहीं जाता है कि आपको यहाँ क्या फिलअप करना है, सिर्फ आता है वहाँ फिलअप द conjunction, conjunction को आपको फिलअप करना है। तो professor Gupta was late, professor Gupta late थे, blank he missed the train, इसलिए उन्होंने ट्रेन को मिस कर दिया। क्या आना चाहिए यहाँ पर? सो। तो ये कौन सा conjunction रहा? सो कोऑर्डिनेटिंग conjunction रहा। लेकिन आपको याद रखना है, कभी कभी पूछ भी लिया जाता है ये कौन सा conjunction है, कंपटीशन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं वैसे भी। तो इसका आंसर रहा सो। नेक्स्ट क्वेश्चन है it was a stormy night, तूफानी रात थी। ही वेंचर्ड आउट, वह बाहर निकल गया। क्या आना चाहिए? तूफानी रात थी फिर भी वह बाहर निकल गया। क्या आएगा यहाँ पर? यट। आंसर देखते हैं, यट। गुड, आपका भी सही है। Next, fill the sentences with subordinate conjunction. अच्छा, वे कोऑर्डिनेट थे, अब ये क्या है? सबऑर्डिनेट। लेकिन वहाँ नहीं बताया था हमने आपको कोऑर्डिनेट करना है या सबऑर्डिनेट करना है। देखें, अच्छा हाँ बताया था हमने, आगे बढ़ा दी थी आपकी fill the sentences with coordinate conjunction, लेकिन आपने सारे ही कोऑर्डिनेट ही फिलअप किए थे। अब यहाँ हम बता रहे हैं आपको fill the sentences with subordinate conjunction. अब आपको सबऑर्डिनेट conjunction फिलअप करने हैं। लर्न योर लेसन, अपना पाठ याद करो। You will pass your examination, तुम एग्जाम में पास हो जाओगे। क्या आना चाहिए यहाँ पर? यदि, यदि तुम लेसन याद करोगे तो एग्जाम में पास हो जाओगे। तो ये क्या भरेंगे आप यहाँ पर? If. If you learn your lesson you will pass your examination. Next है रश्मि मस्ट पास, रश्मि को पास होना चाहिए। शी स्टडीज रेगुलरली, क्यों पास होना चाहिए? वह रेगुलर स्टडी करती है। क्या आएगा यहाँ पर? बिकॉज। रश्मि को पास हो जाना चाहिए क्योंकि वह रेगुलर स्टडी करती है। आंसर क्या रहा हमारा? बिकॉज। नेक्स्ट है ही केम टू मी, वह मेरे पास आया। Was writing an essay, I was writing an essay, मैं क्या कर रहा था उस समय? एक एसे लिख रहा था।
तो क्या आना चाहिए? वह मेरे पास आया जब मैं एक ऐसे लिख रहा था। तो क्या आना? When. When means जब। नेक्स्ट है he is poor, he is not dishonest. वह गरीब है, ही इज़ नॉट डिसऑनेस्ट, वह बेईमान नहीं है। तो यद्यपि वह गरीब है फिर भी बेईमान नहीं है। तो यहाँ क्या आएगा? Although, although he is poor comma he is not dishonest. देखते हैं आंसर क्या रहा हमारा। ऑल्दो, दो भी आ सकता है, दो या ऑल्दो एक ही मीन्स रखता है। ठीक, नेक्स्ट है fill the sentences with correlative conjunction. क्या है आपको रिलेटिव conjunction आपको फिल करने हैं। He was poor, he could not buy this book. वह गरीब था, वह किताब नहीं खरीद सकता था। अब यहाँ पे लेकिन पेयर में करना है तो he was so poor, वह इतना गरीब था कि किताब नहीं खरीद सकता था। क्या है आंसर? सो और दैट। पहले में क्या आएगा? सो, और सेकंड में क्या आएगा? दैट। आप भी अपना देखते चलिए जो आप भर रहे हैं कि आपके सही जा रहे हैं सारे। अगर सही जा रहे हैं तो यानी कि आपको सेंटेंस ये क्लियर हो गए हैं। नेक्स्ट है आपका Sarla is blank beautiful blank Sita is. तो Sarla is as beautiful as Sita is means क्या हुआ? सरला उतनी ही सुंदर है जितनी कि सीता। तो यहाँ क्या है? कंपेयर बताया जा रहा है, तो एज एज, ठीक, आंसर भी एज एज है। नेक्स्ट है कम इन टाइम, समय से आओ। Do not come at all, मत आओ। क्या हुआ? या तो समय से आओ अथवा बिल्कुल मत आओ। क्या आना चाहिए यहाँ पे? या तो अथवा। क्या मीनिंग होता है? आइदर और, आइदर और। नेक्स्ट है he was marked absent, turned out of the class. He was marked absent, उसकी एब्सेंट ही नहीं लगाई गई बल्कि उसे क्लास से भी निकाल दिया गया। तो क्या आना चाहिए? न कि बल्कि, नॉट ओनली बट ऑल्सो। तो he was not only mark absent but also turned out of the class. Answer भी हमारा क्या रहा? Not only but also.
ठीक, ये कुछ सेंटेंस थे। अगर कोई भी कंफ्यूजन रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, अभी भी पूछ सकते हो, चैट आपकी कंटिन्यू चल रही है। अगर कहीं कंफ्यूजन है आपको तो, तो आपके कितने प्रकार हो गए, कोऑर्डिनेट, सबऑर्डिनेट और कोरिलेटिव। कोरिलेटिव conjunction किससे बना है, ध्यान दीजिए। कोऑर्डिनेट और सबऑर्डिनेट में ही जो पेयर वाले वर्ड्स होते हैं उनको अगर निकाल दिया जाए तो कोरिलेटिव conjunction हमारा बन जाता है। और वैसे अगर हम डिफ्रेंशिएट करेंगे इसको तो कोऑर्डिनेट और सबऑर्डिनेट ही ये रहेगा। लेकिन जिनके सिलेबस में तीन प्रकार के बताए गए हैं ये conjunction, तो वो इन तीनों प्रकार को अलग-अलग पढ़ेंगे, और जिनके यहाँ केवल दो ही बताए गए हैं तो वो इन दोनों को ही पढ़ेंगे, कोऑर्डिनेट और सबऑर्डिनेट। ठीक है, क्लियर हो गया होगा चैप्टर। तो आज के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन बेल ऑन करिए, जिससे कि आपके पास न्यू वीडियोस हमारे पहुंचते रहें। Thank you.